एक कहानी आपने सुनी होगी, एक समय भग्णवान बुद्ध को जब ये पता चला कि कहीं पर एक यग हो रहा है और उस यग में बहुत सारे जानवरों को बली दी जाएगी, मतलब उनको जिंदा पाटा जाएगा, मारा जाएगा और फिर पका कर खाया जाएगा तो वो अपने भिको संके साथ वहाँ जाते हैं और वहाँ जो आयोजक होते हैं जिन्नोंने हजारों की संख्या में गाउं के भोले भाले लोगों के जानवर जबर जस्ती पकड़ पकड़ कर काटने के लिए खटे किये हुए हैं, उनको वहाँ जाके समझाते हैं कि यग इसको नहीं कहते हैं यग का मतलब कुछ दूसरा होता है किसी की हत्या करके कभी भी कोई पुन्य नहीं कमाये चाह सकता और वो विपस्टना के थोरो उनको दिखाते भी हैं ये बात आए जोकों की समझ में आ जाते हैं और उस दिन हैं और आज भी सिद्दस भ्हारत के अंदर बहुत ज्यादा शुरक्षा दें हैं और बड़े इमांदार और कर्मठ और बहुत भूल यर बहुत अच्छे विक्ति होते हैं क्योंकि भगनमान बुद्ध के उसी पंसच के लोग हैं जिन्हों उन्हें तब गौ रख्खा की थी, वो आज भी गौ रख्खा करने के लिए, गौ की सुरक्षा के लिए, पालन करने के लिए आज भी तत्पर रहते हैं। यहां आपने देखा होगा कि जानवर वहां बहुत सारे बंदे हुए थे, मगर उनको गौ रख्खा बोला गया, कहीं भी बैल रख्खा, या भैंस रख्खा, या बकरी रख्खा, या ओंट रख्खा, या घोडा रख्खा, ऐसा नहीं बोला गया, यानि कि उनको गौ रख्ख हो चाहे कोई भी तरह के जानवर हो जो चौपाया है और जो मनुस्य के साथ में रहता है उसको सब को केटल बोलते हैं और केटल को पाली के अंदर गव बोलते हैं जैसे जतनी भी नदि क्लिभा इज इन सबगों गंगा जो नाम है नदी है यानि river को ही गंगा कहते हैं, river गंगा है, गंगा रिवर है, यानि नदी और river गंगा तीनों सेम एक दूसरे के परियावाची है ऐसे ही जो गौ है वो सारे kettle के लिए आता है, यानि kettle है अगर जानवर है तो वो गौ है इसलिए आपने कहीं भी भैस रखा नहीं देखा होगा, या भैस रखा नहीं सुना होगा आपने हमेशा गौ रखा ही सुना होगा, या गौ रखा ही सुना होगा, ये सब्द बलकुल साफ साफ है च्छोंकि गौ के यहाँ पर एक मतलब और भी है पाली के अंदर जो गौ है उसका एक बहुत सा सिंपल सा एक मतलब यहाँ और भी निकल के आता है वो आता है कि जब भिकू जब गौतम बुद्ध जब गौतम यानि गौ का आप नाम देखिए कि गौतम से गौतम बना हुआ है और गौ से जानवर बने हुए है दोनों सेम हैं गौ से हम सारे एनिमल को बोल रहे हैं पाली के अंदर गौतम जो बना हुआ है उसके पहले दौक्षर गौ हैं तो गौ और गौ दोनों सेम है तो यहां अगर गौचर गाम है यानि कि पाली के अ गौचर गाम बोलते हैं तो गौचर का मतलब होता है भिकका टन और यहां गौ का मतलब होता है भिककू और अगर यहां कहेंगे कि गौवाला यानि गौवाला या गाय वाला तो इसका मतलब होता है कि जो गाय चलाने जाता है उसको गौवाला बोलते हैं और गौव कुल यहां केटल चलाने वाले लोग हैं, उनको भी गौकुल बोला जाते हैं, उनको कुल को भी, तो ये बलकुल इस पर स्ट और ये किलियर है, इसलिए कन्फुजन आज की डियेट में इसलिए होता है, क्योंकि भिक्को लगबग जा चुके हैं, और भिक्कों के कुलवी लगवाख खतम हो चुके हैं, और जो गौर-ख़ँ अज़ वो गौर-ख़ँ से गौर-ख़ँ बन चुके हैं, तो जितने भी कन्फुजन थे, अज़क्व की सहएथत्य में जो नाम है, वो गौका जाता गौ जो होता है वो सभी के लिए बोला जाता है बेसिकलिए अगर आप काउ के लिए बोलेंगे तो गाय बोलेंगे या धैनू बोलेंगे गौ बचले के लिए भी आता है गौ बहांसे के लिए भी आता है गौ बहांसिया के लिए भी आता है आपने देखा हुगा कटपपा को किसने मारा जो बहु बली पिचरती उसमें महिस मीती करके एक सब्द बार बार आता है महिस मीती आपने महिसा सूर सुना होगा तो महिस मीती और महिसा सूर और महिस ये जो महिश है ये उधर के जो ब्लैक लोग हैं क्योंकि काओ का और भैस का या गाय का जो रंग है या घोड़े का रंग है या जानवरों का रंग है या मनुस्य का रंग है ये रंग परवत पर ठंड में सफेद होते हैं और जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जाती है वैसे वैसे सभी जानवरों के, मनुस्य से लेके सभी जानवरों के रंग डार्ख होते चले जाते हैं, इन में कोई गौ या काय या भेंस भी अबाद नहीं है जो नीचे आगे वो काले होगे जो उपर रहे वो सफेद होगे बाकी जाती और प्रजाती लगबग उनकी सेम है, पूरी दुनिया के अंदर उसमें कोई अंतर नहीं है, जैसे मनुस्य की सारी जातियां लगबग सेम होती है जैसे उनको होमोसिस्मियंस बोलते हैं वैसे ही ये सब के सब बोले जाते है तो यहाँ जो कन्फूजन है, वो इस बात का है क्योंकि बहुत जादा जो परचार किया गया वो गौ को गाये से कहके दिया गया जैसे गौ दान, गौ दान का मतलब है भिक्कू के लिए दान देना, मगर गाये ही दान में चलीगी पूरी पूरी, क्योंकि गौ दान का मतलब गाये दान नहीं है और गौ भूमी वो होती है जहां बहुत सारे भिक्कू रहते हैं यानि बहुत सारे भिक्कू रहते हैं उसको गौ भूमी बोलते हैं और बहुत सारे गौ यानि केटल रहते हैं उसको भी गौ भूमी बोलते हैं गौधुली क्या होती है गौधुली वो होती है जब भिक्कु संग बहुत चलता था तो भिक्कु संग के पैरों से चलने से जो धूर उटती थी उसको गौधुली बोलते हैं और जो केटल चलते हैं उनके पैरों से धूर उटती है उसको भी गौधुली बोलते हैं तो दोनों important होगी, बाकी गौड होती चली गई, आपने देखा होगा एक गोठवाल होते हैं गोठवाल आज की डेट में राइस्थान में लोग होते हैं गोठवाल को ऐसा कह सकते हैं कि जैसे दिखाई देता है जैसे गाय यानि गौको या जानवरों को पालने वाले हैं गोठवाल है बिशिकली शब्द अठव का मतलब है जो आठांगिक मार्क पे आठंगो वाले मार्क पे आठांगिक मार्क पे चलने वाले लोग हैं जो भिक्कों के वनसजों के परिवार से आए हुई लोग हैं जैसे एक परिवार में अगर मेरे परिवार में कोई चला गया भिक्कू बन गया और वो आठांगिक मार्ग पर चल रहा है तो मैं उसके परिवार का एक मेंबर हो गया तो ये फिरी में मुझे एक गोत मिल गया कि मैं आठांगिक मार्ग वाला तो गोठवाल हो गया यानि कि मैं आठांगिक मार्ग मे कमाल का सब्ध है गोवर गणेस से अगर आप जाएंगे तो ऐसा लगे का जैसे किस गाय ना गोवर कर दिया और हम किसी आदमी को कहते हैं कि यह गोवर गणेस है उस ट्ची की तरह है इसमें कुछ नहीं पता है पेहले गोवर गणेस को देखते हैं क्या है उंट को क्या बोलते है उंट बर या बकरी को क्या बोलते है बकरी बर हाती को क्या बोलते है हाती बर मगर यहां सबकी लीद को सबके ही टटी को सबकी गोवर बोला जाता है इसका मतल़ है कि गोवर केटल को ही बोला जाता है जानवर को ही बोला जाता है गोवर यानि किसने मल क यहां गोबर का मतलब मल से नहीं है, यहां गोबर का मतलब है गोवर, यानि कि जो भिक्कू, गोव माने भिक्कू और वर माने स्रेष्ट, जो सबसे स्रेष्ट है, यानि भिक्कू में जो सबसे स्रेष्ट है, और सबसे स्रेष्ट कौन है? भगवान बुद्ध सबसे गण माने होता है व्यक्तियों या व्यक्तियों का समू जो हम लोग होते हैं उनको गण बोलते हैं जैसे गण तंत्र है भारत क्या है गण तंत्र यानि कि जितने भी लोग है उनके समू का तंत्र है तो गण इस यानि कि जो समू है गण जो लोगों का समू है उसका इस इसी का म गोवान बुद्ध के लिए बोला जाता है बाद में इसको गाली बना दिया गया एक सब्द और आएगा जो आएगा गोवर्धन परवत गोवर्धन परवत जो सब्द है आज की रेट में जो मानत है वो ये है कि मत्रा के पास में एक 8 किलो मीटर लंबा और 100 मीटर उंचा एक नैचुरल पहाड है ये पहाड अरावली परवत संख्ला का लास्ट पहाड है जो इधर आया हुआ है जो पहाड धीदरे खतम होते जाते हैं वहाँ ये लास्ट पहाड मिलता है राइस्थान में दो बहुत है मगर इसलिए ये लोगों के अट्रेक्शन का कारण और ट्रेव वर्धन यानि गाय का वर्धन यानि गाय को बढ़ने वाला गाय को पालने वाला तो गो वर्धन जो गाय को पालने वाला है ये सब्द सार्थक नहीं है क्योंकि सो मीटर उचाई पे जहाँ पानी नहीं है जहाँ घास नहीं है जहाँ आप कोई सड़क नहीं है जहाँ आप लेके जाने सकते भूसा चारा लेके जाने सकते वहां इतनी गर्मी में उपर गाय का समवर्धन या गाय का बढ़ाना कैसे हो सकता है गाय को बढ़ाने के लिए या गाय का वर्धन करने के लिए एक जंगल होना चाहिए जहां बहुत सारा चारा हो और पानी हो और गाय को ज़्यादा परिशन ना हो तो ये परवत इस सब्द को सार्थक नहीं करता इसका मतलब ये गौ वर्धन का मतलब गाय को बढ़ाने वाला गाय का वर्धन करने वाला परवत नहीं है मगर दूसरे सब्द में अगर हम देखें इसे तो गौ का मतलब है भिक्कू यानि भिक्कू का वर्धन करने वाला परवत ये सद्द ब्रगूर ठीक है क्योंकि भिक्कू जो है वहाँ बैठके तपस्या करते हैं ध्यान करते हैं, साधना करते हैं, विपस्ना करते हैं तो ये जो गोवर्धन यानि कि गोवर धनका अगर हम पूरा थोड़ा सा चित्मे और क्लियर करें तो ये है गोवर धम परवत यानि गोव माने भिक्कु हो गया, वर माने स्रेश्ट और सबसे अच्छा हो गया, एक्चलेंट हो गया धम माने प्राकरतिक नियम होगे या वर्धन भी बोल सकते हैं इसको यानि बढ़ाने वाला हो गया परवत माने परवत हो गया इसको गिरी भी बुलते हैं ये सब्द ब्लकुल सार्थक है क्योंकि भारत के अंदर भिक्कों की परंपरा में जो समन परंपरा है जितने भी भिक्कू है क्योंकि वहां तो वैसे भी मौरेयों का शासन रहा है गौवअरधन परवत के आसपास जितने भी भारत में परवत हैं, जहां रहने लाइक परवत हैं, उन सब पे भिको ने स्कूल और कॉलिज और यूनिवस्टियां बनाए हैं, और वहां पे जाके उन्होंने समवर्धन किया है धम का समवर्धन यानि के उनको बढ़ाया है वर्धन किया है उसको बढ़ाया है ये सब्द बलकुल किलियर और बलकुल इसपस्ट है इसलिए जो गौव सब्द है गौव सब्द में कहीं भी कन्फूज ना हो गौव के दो मिनिंग है एक है केटल यानि सब् सब्सक्राइब नहीं है क्योंकि बहुत सारे मुहावरे आपने देखे होंगे जैसे गई भैस पानी में या कहते हैं कि भैस के आगे बीन बजाना या जिसकी लाठी उसकी भैस और जैसे कहते हैं कि भैस पूँच उठाएगी तो गोबर ही करेगी यानि कि गाना नहीं गाएगी अब आप यह देखिए कि भैस पूँच उठाएगी तो गोबर ही करेगी जबकि गोव यहाँ जो लोगों की जानकारी में है वो ग प्रशन आया है, बड़ा वाजिर प्रशन है, और बहुत ही बुद्धी जीवी, कह सकता हूँ कि दो-तीन बुद्धी जीवी लोगों की तरब से आया है, कहते हैं कि आपकी हर बात पाली पे आकर रुकती है, पहली बात तो यह है, और दूसरा यह है कि आप ने जितने भी फेस्टिबल बताये हैं, टीम 22 की वीडियोज में, लगबग सारे ही भारत के फेस्टिबल कुछ को छोड़कर, वो सभी मूल निवासियों के फेस्टिबल आपने, यानि जो उत्सब हैं, जो उत्सब के या जो जिसको तोहर बोलते हैं, या फेस्टिबल बोलते हैं, वो सारे के सारे ही आपने ये सिद्ध कर दिये, कि वो पाली से बने हुए हैं, और भारत के मूल निवासियों के हैं, कुछ मुझे उनका एतरासा लगा, और यहां ये जवाद देना इसलिए जरूरी है, क्योंकि वीडियो काफी लोग देख रहे हैं, और आगे शेयर भी कर रहे हैं, तो कोई संसे ना रहे, कोई भ्रहम ना रहे, तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर भ्रहम है, तो उसको दूर होना चाहिए, कोई भी आकरंता, या कोई भी इन्वेडर, या कोई भी लडाका, या कोई भी योध्धा, या जब भारत के लोग भी अगर कहीं युद्ध करने जाएंगे या भारत में जो लोग युद करने के लिए आए और यहां आके रहे या बसे ये एक ध्यान देने वाली बहुत ध्यान देने वाली बात है कि जब आदमी युद करने जाता है तो अपने साथ में अपनी इस्त्रियां लेकर नहीं जाता ये बात सब जानते हैं तो दूसरी बात ये भी सत है कि कोई भी युद्ध करने वाला अपने साथ अपने फेस्टिबल लेकर नहीं जाता फेस्टिबल हम ऐसा तोहार या उत्सब हम ऐसा बहुत सालों में विक्सित होते हैं और वहीं विक्सित होते हैं जहां लोग रहते हैं यानि लोगों का जो समू जहां रहता है उसका कोई ना कोई कारण है जैसे भारत में जितने भी festival हैं वो mostly करसी पढ़ान है या तो फसल बोई जा रही है या फसल कट रही है या फसल पक रही है या फसल आने वाली है या फसल आ चुकी है सारे जितने भी फेस्टिबल हैं वो लगबग लगबग फार्मिंग के उपर किसानों के उपर खेती के उपर बने हुए क्योंकि यहां के सारे लोग खेतिये थे, खेतिया का बाद में आधा के और खेको छे बनाया गया, तो छेतिये बोला गया, तो जितने फार्मर हैं, खेतिये लोग हैं, उन सब के फेस्टिबल हैं, और वो लोग तो बाहर गए नहीं इंडिया से, बाहर के लोग यहां आए, तो आने के बाद में यहीं के फ इसा भुला दिया। कुछ भी किया मगर फैस्टिबल यहीं के हैं, फैस्टिबल कभी बाहर के नहीं होते हैं। भारत के लोग जब युद्द कने जाएंगे और सपोज अगर वो कल को अमरीका पे कबजा कर लें तो अमरीका में जो Easter बनता है या अमरीका में जो Good Friday बनता है या अमरीका में जो Christmas बनता है क्योंकि अधिकतर जनसंक्या लोग तो अमरीकन लोगी रहेगी भारत के लोग तो मुठी बढ़ जाएंगे पूरा भारत उटके तो जाएगा नहीं अमरीका पे कबजा करने के लिए या लड़ने के लिए तो वहाँ अगर भारत ने रूल भी कर लिया तो जो Easter है जो क्रिस्टने वहाँ के लोग तो मनाएंगे हाँ ये हो सकता है कि वहाँ शार्षक अगर भारत हो जाए और वो कहे कि अब जो Christmas बनेगा उसमें पटाके भी छुटेंगे या अब जो Easter बनेगा उसमें हलुआ पूरी भी चलेगा या अब जो क्या बोलते हैं Good Friday बनेगा तो उसके अंदर रंग खिला जाएगा ये हो सकता है चेंज मगर वहां का मूल फेस्टिबल नहीं होगा तो इसलिए फेस्टिबल मूल पाली के अंदर छुपे हुए है जब हम वीडियोज बनाते हैं तो इस वीडियोज की बाकाइदा बहुत सारा अनुसंधान करने के बाद बनाते है और पाली क्या बोल रही है हम वो बताते है हम क्या बोल रहे हैं हम ये नहीं बताते बिसकलि हमारे पास में और कोई भासा है भी नहीं हिंदी जितनी भी भासा है हिंदी का तो शब्द भी बहुत बाद में आया है तो हिंदी को ही पाली है भारत की जितनी भासा है वो पाली है वो पाली किसली है और क्यों है क्योंकि एक बहुत बुद्धिमान विक्ति का हमारे पास में फोन आया और उन्हें कहा कि पाली तो मगद के थोड़े सी एरिया में थी इसको मगदी बुला करते थे वो बिल्कुल ठीक करें पाली बहुत छोटे से हिस्से में थी इसका पुराना नाम मगदी था और उससे भी इसका पुराना नाम था जो राजा परसंजीत के नाम से थी उसके नाम से ये बोली जाते थी तो जो मगदी है यानि मगद की है और मगद से पहले जो उसका जो पूरा छेत है वहाँ के ये नाम से जानी जाती है मगर बाद में असोक के समय में तो ये इरान तक चली गई उधर बर्मा तक चली गई तो आप ये सोचिए कि जब राजा की भासा जब राजा आता है तो वो अपनी भासा का भी विस्तार करता है और ये पूरे भारत में फैल गई जैसे इंग्लिस जो लोग थे जो अंग्रेज लोग थे जब वो पूरी दुनिया में आये तो उन्होंने अंग्रेजी फैला दी जैसे अरब लोग भारत में आये और भारत में आकर उन्होंने राज किया तो यहां अर्भी फैलाती अर्भी की बाद में उर्दू बनी उर्दू और पाली लगवग मिक्स हैं पाली को अर्भी को मिक्स करके उर्दू बनाया गया जो यहां की भासा है तो इसलिए जो टोटल जो भासा है वो पाली ही है और हिंदी अधिकतर पाली है हिंदी में कुछ क्यों黨कि जो हैं चालता है वह पाली प्राक्रप्राइबक भाता है कोißtरों भी आसा विक्ति जो कभी भी देख वी बशाबाया या जो कि भी बोल रहा है तो नंगे यह पाली ही थोड़े-थोड़े change किये हुए हैं, वो change हम समय समय पे बताते रहते हैं, आप देखते रहते हैं, परसन आपके आते रहते हैं, जवाब हम देते रहते हैं, इसलिए festival सारे भारत के हैं, कुछ festival को छोड़के, जैसे अकरांता अपने साथ ले-के आएं, जो rugby लेके आएं, जो muslim festival हैं, वो भारत के नहीं हैं, चलते रहते हैं, इसका कहीं तो इसलिए ये चलते रहते हैं इसका कहीं कोई ना ही बुरा मनना चाहिए ना ही इसका अच्छा मनना चाहिए हाँ तर्ख पर जरूर कसना चाहिए और तर्ख पर कसके देखिए कि फेस्टिवल कौन से यहां के हैं और कौन से फेस्टिवल बाहर के हैं आपके festival अगर आपको बापस मिल रहें तो अच्छी बात है, आपको लगता है कि आपको नहीं चाहिए तो मत लीजिए, अच्छी बात है, आपको लगता है कि ये मत ठीक नहीं है, तो कोई बात नहीं, कुछ लोगों को ये मत अच्छा लगता है, तो उनके लिए ठीक है, हमार के साथ मैं एक रूप के साथ मैं सब को देता है धन्यवाद कर देता है भी जादाल ओेता है टादा के साथ मैं सब कर देता है भी जा काछती है कि अश्यूब के साथ मैं और से इल भी जा सतके पर चूले के लादा है